हेलो किसान भाइयों, मैं हूँ ऋचा निगम।
और मैं हूं अश्विन शर्मा।
हमारा ये यूट्यूब चैनल Apnon Se Poocho स्पेशली किसानों के लिए डेडिकेट है।
जी बिल्कुल, क्योंकि हमारे किसान नेटवर्क ने चलाई है एक ऐसी कैंपेन जिसमें बात होगी किसानों की समस्याओं की और उनके समाधान की।
अब देखो, हर रोज कोई ना कोई प्रॉब्लम तो आती है। कब समझ नहीं आता फसल को बोने के लिए कौन सा बीज सबसे बेहतर रहेगा जिससे ज़्यादा मात्रा में उपज हो। फसल में सिंचाई कब कब करें, फिर फसल को रोग की चिंता सताने लगती है।
और फसल जब पककर तैयार हो जाए तो उसे कहाँ स्टोर करे, कहाँ बेचे, मंडी में भाव क्या चल रहा है, ये सब किसानों के रोजमर्रा के सवाल होते हैं जो किसी न किसी रूप में उन्हें परेशान करते रहते हैं।
अब बताओ, हमारे किसान भाई अपनी खेती पर ध्यान दें या बस इन सवालों की गुत्थी सुलझाते रहें।
इसीलिए किसान नेटवर्क ने जिम्मा लिया है आपके सवालों की गठड़ी में से रोज कुछ सवाल लेकर उन्हें हल करने का।
अब आप सोच रहे होंगे कि हमें कैसे पता कि आप आज किस समस्या से घिरे हैं। अरे, आपके तक पहुंचने के लिए हमने बेहतरीन हल निकाला है Apnon Se Poocho के जरिए।
अब हमारे किसान भाई प्ले स्टोर पर जाकर Mera Gaon ऐप डाउनलोड करें, वहां Apnon Se Poocho के जरिए भेजे अपना सवाल। इसी के साथ जिन लोगों के पास स्मार्टफोन नहीं है उनके लिए हमने कॉल के माध्यम से भी सवाल पूछने की सुविधा दी है। सात दो आठ नौ शून्य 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 नौ शून्य शून्य पर फोन करें, अपनी भाषा का चुनाव करें, बीप के बाद रिकॉर्ड करें अपना सवाल। ये तरीका भी सवाल पूछने का बहुत लोग आसान है जो हमारे किसानों को काफ़ी पसंद आ रहा है।
और अगर आप मोबाइल पर टाइपिंग कर सकते हैं तो इसके लिए अपने मोबाइल के मैसेज या व्हाट्सएप बॉक्स में जाकर टाइप करें आर ई जी स्पेस के बाद अपना पूरा नाम और भेज दें सात दो आठ नौ शून्य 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 नौ शून्य शून्य पर। इससे आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। फिर आप जब चाहें इसी तरह से अपने सवाल लिखकर हमें सात दो आठ नौ शून्य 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 नौ शून्य शून्य पर भेज सकते हैं।
तो किसान दोस्तों, आपके सवाल पूछने का तरीका कोई भी हो, पर आपको हर माध्यम से आपकी समस्याओं का हल देने की गारंटी हम लेते हैं।
तो इस तरह से आपके सवाल हमें मिलेंगे और फिर हम जोड़ेंगे आपको उन साथी किसान भाइयों से जो आपकी तरह इन समस्याओं से गुजरकर उनका हल निकाल चुके हैं। वो आपकी समस्या का समाधान बताएंगे, साथ ही आपके सवालों का जवाब ढूंढने में कृषि एक्सपर्ट भी हमारी मदद करेंगे। इस तरह से अब से आप खेत, घर या कहीं भी अपना काम करते हुए हमसे सवाल पूछ सकते हैं। इससे ना तो आपको अलग से टाइम निकालना पड़ेगा और ना ही इधर-उधर भटकना।
दोस्तों, क्योंकि ये सेवा हम पिछले करीब दो महीने से चला रहे हैं और हमारे किसान भाइयों की तरफ से हमें काफ़ी सारे सवाल भी मिले हैं जिन्हें हम आज के इस एपिसोड में लेंगे।
तो सबसे पहला सवाल गोरखपुर से सबीर जी ने पूछा है कि तरबूज की ऑर्गेनिक खेती कैसे करें। इनके सवाल का जवाब देते हुए हमारे साथी किसान ने कहा है, तरबूज कई प्रकार की मिट्टी में उगते हैं, लेकिन हल्की रेतीली उपजाऊ दोमट मिट्टी ज्यादा बेहतर रहती है।
जो आसानी से निकल जाती है। अपने बागीचे में भरपूर मात्रा में खाद, कंपोस्ट और पत्ते डालकर रोपण से पहले मिट्टी पर अच्छी तरह से काम करें।
ऋचा, तुमने तो सबीर जी की समस्या का हल ही कर दिया। अब मैं साझा करता हूँ हमारे किसान दोस्तों से सतीश कुमार जी की परेशानी, जो कि अलीगढ़ से हैं। यह पूछ रहे हैं कि चिप्सोना आलू के उपज बढ़ाने के लिए क्या डालें। सतीश जी के साथ साथ यह समस्या उन साथी किसानों की भी है जो चिप्सोना आलू की खेती करना चाहते हैं। तो आप सभी ध्यान से सुने, हमें ढाई क्विंटल यूरिया, पाँच से छः क्विंटल अमोनियम सल्फेट देना चाहिए। नाइट्रोजन का आधा हिस्सा बोते समय और शेष आधी मात्रा मिट्टी चढ़ाते समय देना बेहतर रहेगा। पाँच से छः क्विंटल सिंगल सुपर फॉस्फेट और करीब डेढ़ क्विंटल म्यूरिएट ऑफ पोटैश प्रति हेक्टेयर बोते वक्त डालें।
वैसे विनय और सतीश जी को उनकी समस्या का हल हमने मैसेज में भी भेजा है और इस वक्त जो भी किसान ये वीडियो देख रहे हैं, हम उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि अपने सवालों से परेशान होने की बजाय आप उन्हें Mera Gaon ऐप या सात दो आठ नौ शून्य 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 नौ शून्य शून्य पर हमारे साथ साझा करें, ताकि आपके अपने कर सकें सवाल ढूंढने में मदद।
क्यों ना रिचा, अब हम उन किसानों द्वारा पूछे गए सवाल और उनका जवाब जानें।
हाँ अश्विन, बिल्कुल। तो अगला सवाल मैं लेती हूँ। ये पूछा है राधे श्याम जी ने आजमगढ़ से। इनका सवाल है कि सरसों की ज्यादा पैदावार कैसे करें। राधे श्याम जी, फिक्र की नो बात जब आपके अपने हो साथ। पैदावार बढ़ाने के लिए सरसों की खेती में सात क्विंटल गोबर की सड़ी हुई खाद बुवाई से पूर्व और अंतिम जुताई के समय खेत में मिला देना चाहिए। साथ ही सिंचित दशा में 120 किलोग्राम नाइट्रोजन डालना चाहिए। ऐसा करने से आपके खेत में सरसों की पैदावार देखने लायक होगी।
और जब आपकी खेती देखने लायक होगी तो हमें लगेगा हमारी Apnon Se Poocho मुहिम सफल हो रही है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, जो कि है बिजनौर से कुमारपाल जी का। इनकी समस्या है कि इनके खेतों में गेहूं निकालते वक्त उनकी पत्तियां सूखने लगती है। उसके लिए ये जानना चाहते हैं कि कौन सी दवा लगाएं। इनके सवाल का जवाब देते हुए हमारे कृषि एक्सपर्ट ने कहा है, जिंक की कमी और पेड़ों को पूरे पौष्टिक तत्व नहीं मिलने के कारण ऐसा होता है। इसके लिए प्रति एकड़ बुआई के समय 10 किलो जिंक डालना चाहिए।
उम्मीद करते हैं ये हल पाकर कुमार पाल जी की खेती में कभी गेहूं की पत्तियां नहीं सूखेंगी। अजय पाल जी खंडावली से पूछ रहे हैं कि आलू में पहला पानी कब लगाना चाहिए। हमारे साथी किसान ने इनकी समस्या का फुर्ती से जवाब देते हुए कहा है कि आलू में पहली सिंचाई आलू बुवाई के एक सप्ताह बाद करनी चाहिए। इसके बाद प्रत्येक आठ से दस दिन के अंतराल के बाद करनी चाहिए।
किसान दोस्तों, जो इस वक्त हमारा ये प्रोग्राम देख रहे हैं, वो किसी भी कृषि स्कीम, फसल संबंधित रोग, स्टॉक, मंडी भाव, खाद बीज, उर्वरक से संबंधित सवाल हमसे पूछ सकते हैं सात दो आठ नौ शून्य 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 नौ शून्य शून्य पर। अब हम लेते हैं हाथरस से पप्पू सलमानी का सवाल। यह पूछ रहे हैं कि सरसों में यूरिया कैसे लगाएं। इनके सवाल का जवाब हमारे साथी किसान ने दिया है कि फूल और फली बनने के समय थायोयूरिया की 250 ग्राम मात्रा को 200 लीटर पानी में मिलाकर खेत में छिड़काव करें। इससे फसल को पाले से भी बचाव होता है। यूरिया पानी के साथ देना ठीक रहेगा।
दोस्तों, आपके सवालों की इस तरह से बौछार देखकर हमें बड़ी खुशी हो रही है। अब लेते हैं आज का आखिरी सवाल जो कि बागपत से कमल सिंह जी का है। कमल जी जानना चाहते हैं कि उनके आलू में पीला पाटा पड़ रहा है, इसका क्या उपाय है?
कमल सिंह जी के सवाल का जवाब और बाकी साथी किसानों को सलाह देते हुए हमारे कृषि एक्सपर्ट ने कहा है कि जिन्होंने अपनी खेती में फफूंदनाशक दवा का छिड़काव नहीं किया है या जिन खेतों में झुलसा बीमारी नहीं हुई है, उन सभी को सलाह है कि मैंकोजेब युक्त फफूंदनाशक शून्य दशमलव दो प्रतिशत की दर से यानी दो किलोग्राम दवा हजार लीटर पानी में एक हेक्टेयर के हिसाब से छिड़काव करें।
तो दोस्तों, आज हमारे किसान साथी सबीर जी, विनय जी, सतीश जी, राधेश्याम जी, कुमार पाल जी, अजय पाल जी, पप्पू सलमानी और कमल सिंह जी को उनकी समस्याओं का समाधान मिल गया है। आप बताएं, आप किस सोच में डूबे हैं? जल्दी से अपनी सारी चिंताओं को हम पर छोड़ दें। आप बस अपना सवाल Mera Gaon ऐप या सात दो आठ नौ शून्य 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 नौ शून्य शून्य पर कॉल रिकॉर्डिंग या मैसेज व्हाट्सएप के जरिए टाइप करें और हमें भेज दें।
और अब से इसी तरह हम हर बुधवार और शुक्रवार को आपसे मिलेंगे Apnon Se Poocho पर, वो भी ठीक सुबह ग्यारह बजे। हमारे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, बेल आइकन दबाकर सब्सक्राइब करें, साथ ही अपने दोस्तों और रिश्तेदारों संग ये वीडियो ज़रूर शेयर करें।
अगले एपिसोड में फिर होगी आपसे मुलाकात। तब तक के लिए हम दोनों को दीजिए इजाज़त। खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए।